Welcome to my channel friends, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। और मैं बहुत दिनों के बाद आया हूँ क्योंकि मैं लीव में चला गया था, अपने गांव चला गया था और वहाँ पर मेरे पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं थे जैसे कि मैं वीडियो बना सकूँ, इस वजह से ये वीडियो लेट हो गया। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम नेक्स्ट वीडियो की तरफ चलते हैं। और आपने पिछले वीडियोस में देखा कि किस तरीके से एम्पलीफायर का इनपुट स्टेज काम करता है। तो इनपुट स्टेज हमारा ये है, कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेज को, जिसको हम बोलते हैं वी ए एस या वोल्टेज एम्पलीफिकेशन स्टेज। तो ये स्टेज जो होता है एम्पलीफायर का एक बहुत ही क्रूशियल पार्ट है और ज़्यादातर गेन जो हमारे एम्पलीफायर में आता है वो इसी सेक्शन में आता है। ज़्यादातर डिस्टॉर्शन जो आता है वो भी यहाँ से आता है। इसलिए किसी भी Audio amplifier का ये एक बहुत ही ज़रूरी सेक्शन है और इसके बारे में आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने लास्ट वीडियो में देखा कि इनपुट स्टेज कुछ इस तरीके का हमारा तैयार हो चुका है, जो कि आइडियल इनपुट स्टेज है। इसमें आपका कांस्टेंट करंट सोर्स भी है, करंट मिरर भी है। ट्रांजिस्टर के इन दो अपोजिट कॉन्फ़िगरेशन को लॉन्ग टेल पेयर बोलते हैं, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। तो ये सबसे अच्छा इनपुट स्टेज है, सारी चीज़ें इसमें मौजूद हैं, सबसे कम डिस्टॉर्शन इसमें मिलेगा और सबसे अच्छी क्वालिटी आपको इसमें मिलेगी। तो इनपुट स्टेज से हमारा आउटपुट यहाँ से निकल गया। आप यहाँ से भी आउटपुट ले सकते हैं, यहाँ से भी आउटपुट ले सकते हैं। ये डिपेंड करता है हमारे आगे आने वाले वी ए एस स्टेज पर कि हम यहाँ से दो आउटपुट लेते हैं या एक आउटपुट लेते हैं। ज़्यादातर एम्पलीफायर में आगे का जो सेक्शन है, जिसे कि मैं वी ए एस बोलता हूँ, वहाँ पर इनपुट सेक्शन के एक ही आउटपुट का यूज़ किया जाता है। कुछ हाई एंड एम्पलीफायर होते हैं जो वी ए एस भी बैलेंस्ड यूज़ करते हैं, तो वो दो आउटपुट यहाँ से लेते हैं। तो वी ए एस के बहुत सारे वेरिएशन होते हैं, वो सब आपको बाद में पता चल जाएंगे। पहले हम देखते हैं कि एक सिंपल वी ए एस किस तरीके से काम करता है। यहाँ पर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दूं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा ये इनपुट स्टेज के जो मेन इनपुट ट्रांजिस्टर हैं वो एन पी एन है। इन ट्रांजिस्टर को हम पी एन पी भी यूज़ कर सकते हैं। तो पी एन पी अगर आप यूज़ करेंगे तो ये सारा मिरर जो है नीचे आ जाएगा और कांस्टेंट करंट सोर्स आपका ऊपर चला जाएगा। तो इन चीज़ों से आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि जिस तरीके का ट्रांजिस्टर हम यूज़ करेंगे उसी तरीके से उसकी बायसिंग करनी पड़ेगी। तो कभी ये सेक्शन ऊपर जा सकता है, ये सेक्शन नीचे आ सकता है। ये डिपेंड करता है कि हम अपने इनपुट स्टेज में पीएनपी ट्रांजिस्टर यूज़ कर रहे हैं या एनपीएन ट्रांजिस्टर यूज़ कर रहे हैं। वी ए एस स्टेज भी हम एक ट्रांजिस्टर या मल्टीपल ट्रांजिस्टर से बना सकते हैं। तो फिलहाल हम एक ट्रांजिस्टर का देखते हैं और एक ट्रांजिस्टर का वही कॉमन इमीटर एम्पलीफायर जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ, उसी से वी ए एस बनाते हैं। इस स्टेज से हमें जो भी इनपुट सिग्नल मिला उसमें हमें एनफ क्वांटिटी में आउटपुट की करंट मिल चुकी है, करंट गेन मिला है। अब वी एस स्टेज जो है, जैसा कि इसके नाम से ही आप समझ रहे हैं, वोल्टेज एम्पलीफिकेशन स्टेज। इस स्टेज का टारगेट ये होता है कि इनपुट सिग्नल के वोल्टेज को बढ़ाया जाए ज़्यादा से ज़्यादा बिना डिस्टॉर्शन के। तो जो पहला इनपुट स्टेज था उसकी आउटपुट इस ट्रांजिस्टर के इनपुट पर आ जाएगी और एक कॉमन इमीटर एम्पलीफायर जिस तरीके से मैंने बताया था उस तरीके से हम कॉन्फ़िगर करेंगे। कॉमन इमीटर एम्पलीफायर के लिए इसका इमीटर मैंने माइनस से जोड़ दिया और बिकॉज इसको काम करने के लिए पावर सप्लाई चाहिए, कांस्टेंट करंट चाहिए, तो जो सबसे सिंपल तरीका होता है कांस्टेंट करंट देने का वो हम एक रेजिस्टेंस के थ्रू दे सकते हैं। तो ये देखिए, ये एक रेजिस्टेंस के थ्रू मैंने इसको सप्लाई दे दी, तो ये अब काम करने लगेगा और इस पॉइंट से अगले स्टेज यानी कि ड्राइवर स्टेज के लिए हमें आउटपुट मिल जाएगी। तो ये simplest single ended V A S stage है जो कुछ एम्पलीफायर्स में आज भी यूज़ लिया जाता है और जो कि बहुत ही पुअर रिस्पॉन्स इसका होता है, अच्छा रिस्पॉन्स नहीं होता है। और यहाँ पर एक बहुत ही छोटे वैल्यू का कैपेसिटर हम लगाते हैं इसके बेस और कलेक्टर के बीच में। यहाँ पर मैं एक बहुत छोटे वैल्यू का लगा देता हूँ, ये फिगर क्लियर नहीं है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। और इस कैपेसिटर को आपको बिल्कुल अपने दिमाग में बैठा लेना है क्योंकि ये मात्र 100 पी एफ या 50 पी एफ, 200 पी एफ का होता है, लेकिन ये पूरे आपके एम्पलीफायर के करेक्टर को इतने ज़बरदस्त तरीके से इफेक्टिव करता है कि इस कैपेसिटर के बारे में जानना आपको बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और इसको हम बोलते हैं मिलर कैपेसिटर। यही डिसाइड करता है कि आपके एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स किस तरीके का होगा। तो इसके बारे में फ़िलहाल हम थोड़ी देर बाद में बात करेंगे, पहले वी एस स्टेज के बारे में और समझ लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक बहुत ही पुअरली डिजाइंड वी एस स्टेज है और बहुत सारे एम्पलीफायर में जो हल्के फुल्के होते हैं उसमें आज भी ये यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसमें कांस्टेंट करंट के लिए सिर्फ एक रेजिस्टेंस का यूज़ किया गया है। तो जैसे भी हमारे पॉजिटिव सप्लाई में कोई भी फ्लक्चुएशन आता है तो वो फ्लक्चुएशन जो है इसमें आने वाले करंट पर भी इफेक्ट डालता है, जिसकी वजह से इसमें डिस्टॉर्शन आ जाता है। तो इस सिंपल वाले को तो आजकल कोई नहीं यूज़ करता है। तो दूसरा इसका तरीका क्या निकाला गया, ये एक है, ये दो है, तीन है, एक ही आप मत समझिएगा, ये अलग-अलग पिक्चर्स हैं। तो एक नंबर एक वेरिएशन इसका ये है और नंबर टू का वेरिएशन इसका ये है। इमीटर पर भी आपका डीजनरेटिंग रेजिस्टेंस या कैपेसिटर वगैरह यूज़ किया जा सकता है। मैं सिंपली यहाँ पर इसको कनेक्ट करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर कांस्टेंट करंट सोर्स हम ट्रांजिस्टर का बना के यूज कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा कॉस्टली पड़ता है और कई लोग उसको प्रेफर नहीं करते। इसकी बजाय एक बहुत ही पॉपुलर चीज़ होती है जिसको हम बूट स्ट्रैपिंग बोलते हैं। ये टर्म आपने एम्पलीफायर में बहुत ही सुना होगा। तो बूट स्ट्रैपिंग किस तरीके से की जाती है और क्या काम करती है मैं आपको दिखाता हूँ। तो जो भी ये रेजिस्टेंस था, सपोज कीजिए कि इसकी वैल्यू थी आपकी थ्री के, दो इक्वल रेजिस्टेंस में डिवाइड कर देते हैं, यानी कि 1.5 के 1.5 के। लेकिन इस ट्रांजिस्टर को कंपनसेट करने के लिए टोटल थ्री के ही रहेगा, लेकिन उसका वैल्यू टू के प्लस वन के में यूज़ करते हैं। देखिए किस तरीके से दो रेजिस्टेंस में लगाता हूँ। तो ये थ्री के था तो मैं इसको टू के ले लिया और ये वन के हो गया। इफेक्टिवली वैसा ही सीन है, लेकिन लेकिन अभी आगे देखिए सीन क्या है। जो हमारा आउटपुट स्टेज होता है, आप जानते हैं कि जैसे जैसे हमारा गाना या सॉन्ग म्यूजिक चलता है तो आउटपुट में कुछ वोल्टेज आती है। उस वोल्टेज का हम फ़ायदा उठाते हुए आउटपुट से एक कैपेसिटर लगाते हैं। मान लीजिए यहाँ पर हमारा आउटपुट है, तो यहाँ से एक कैपेसिटर इलेक्ट्रोलाइटिक उठाते हैं और ये देखिए ये आउटपुट से आ रहा है। मैंने आउटपुट स्टेज बिकॉज यहाँ बनाया नहीं है। तो होता कुछ ऐसा है कि आउटपुट से मिलने वाली वोल्टेज कैपेसिटर के थ्रू इस पॉइंट पर आती है और हमेशा इसको एक कांस्टेंट वोल्टेज पे रखती है। और इस वजह से कांस्टेंट वोल्टेज पे रहता है तो कांस्टेंट करंट भी इस ट्रांजिस्टर को मिलता है। आउटपुट सिग्नल के कुछ पार्ट को एक कैपेसिटर के थ्रू वीएस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पर जब हम देते हैं तो इसी को बूट स्ट्रैपिंग बोलते हैं। होता क्या है कि जब ये आउटपुट देता है, जितनी आउटपुट देता है यानी कि वोल्टेज ड्रॉप करता है, उतनी ही ठीक वोल्टेज इसको हम आउटपुट से वापस सप्लाई कर देते हैं। इसलिए यहाँ पर वोल्टेज कांस्टेंट रहती है और करंट भी कांस्टेंट रहता है। देखने में ये एक सिंपल मैकेनिज्म लगता है, लेकिन ये एक बहुत ही इफेक्टिव मैकेनिज्म है और बहुत अच्छा प्रैक्टिकल लाइफ में काम करता है। किसी किसी एम्पलीफायर में आप देखेंगे तो ड्राइवर स्टेज के लिए अलग से सप्लाई लगाई जाती है, जो कि आपका मेन आउटपुट स्टेज है उससे थोड़ी सी ज़्यादा होती है, दो चार वोल्ट ज़्यादा होती है। बूट स्ट्रैपिंग करने से वी एस स्टेज की सप्लाई वोल्टेज कभी-कभी आपके सप्लाई वोल्टेज से ज़्यादा भी हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत ही अच्छा इफेक्टिव काम करता है। और उसके अलावा डिस्टॉर्शन वगैरह को भी कंट्रोल करने में बूट स्ट्रैपिंग बहुत अच्छा काम करती है। इसी वजह से नॉर्मल ज़्यादातर जो एम्पलीफायर्स हमारे होते हैं मार्केट में, उसमें बूट स्ट्रैपिंग का यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पर जो कैपेसिटर लग रहा है, इसकी वैल्यू से हमारा बेस कहाँ तक जाएगा ये भी डिसाइड करता है। इस डिज़ाइन में अगर इस कैपेसिटर को आप 47 माइक्रोफैराड का रखते हैं तो आपके ट्रांजिस्टर की लोअर फ्रिक्वेंसी 60 हर्ट्ज तक जाएगी। वहीं पर अगर आप इसको 220 माइक्रोफैराड कर देते हैं तो आपका एम्पलीफायर जो है 20 हर्ट्ज तक की बेस रिप्रोड्यूस कर सकता है। और इसको अगर आप 470 माइक्रोफैराड करते हैं तो 10 हर्ट्ज तक की फ्रिक्वेंसी आपका एम्पलीफायर प्रोड्यूस कर सकता है। तो अच्छे बेस के लिए इस बूट स्ट्रैप कैपेसिटर की वैल्यू कम से कम 220 माइक्रोफैराड रखना ज़रूरी है। तो ये तो सबसे पुअर वर्जन था, ये इम्प्रूव्ड वर्जन है।
प्रैक्टिकली यही वर्जन सबसे ज़्यादा काम में लाया जाता है, फिर भी इससे भी इम्प्रूव्ड वर्जन मैं आपको दिखा देता हूँ। तीसरा सबसे अच्छा वर्जन जो है, तो आप देख रहे हैं कि हमारा मेन टारगेट है कि इसको किस तरीके से अच्छी रेगुलेटेड सप्लाई दें। तो हमने यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर रेगुलेटर का यूज़ किया है। ट्रांजिस्टर रेगुलेटर की सहायता से कांस्टेंट करंट सोर्स बनाना है। ठीक वैसा ही कांस्टेंट करंट सोर्स जैसा कि आपने पिछले इनपुट स्टेज में देखा था, ये कांस्टेंट करंट सोर्स है। तो इसी तरीके का दो ट्रांजिस्टर से या एक ट्रांजिस्टर से यहाँ पर एक सोर्स यानी कि एक और ट्रांजिस्टर लग जाएगा, या 12 वोल्ट का जिनर जो भी लगा के एक कांस्टेंट करंट का सोर्स आप बना सकते हैं टोटली। तो एक ट्रांजिस्टर और हमने लगा दिया, या इस तरीके का कॉन्फ़िगरेशन लगा के यहाँ पर CCS constant current source लगा के इस ट्रांजिस्टर को जब हम पावर देंगे तो इसके कांस्टेंट करंट मिलेगा और नॉइज़ बिल्कुल ही कम हो जाएगी। तो जो हाई पावर के एम्पलीफायर होते हैं उसमें बूट स्ट्रैपिंग नहीं करते हैं लोग, क्योंकि उनको रिस्की लगता है। तो बड़े जो एम्पलीफायर हैं थाउजेंड वाट के, फाइव हंड्रेड वाट के, उसमें कांस्टेंट करंट वाला ये ड्राइवर स्टेज यूज़ किया जाता है। और उसमें ये जो आपका ट्रांजिस्टर है, ये ट्रांजिस्टर आप जानते हैं कि कई तरीके से यूज़ किया जा सकता है। इसमें आप दो ट्रांजिस्टर लगा के इमीटर फॉलोअर बना सकते हैं, डार्लिंगटन बना सकते हैं, उसके बाद दो ट्रांजिस्टर सीरीज़ में लगा के कैस्कोडिंग बना सकते हैं, कैस्कोड बना सकते हैं अगर आपको हायर वोल्टेज पे ट्रांजिस्टर को चलाना है। तो कुल मिला के ये एक सिंपल रिप्रेजेंटेशन है, इसके वेरिएशन बहुत सारे होते हैं। जब मैं सर्किट डिस्कस करूंगा, आपको प्रैक्टिकल सर्किट दिखाऊंगा, तो उसमें मैं बता दूंगा कि क्या किया गया है। यहाँ पर डबल इमीटर है और कैस्कोडिंग की गई है और करंट मिरर लगाया गया है, कहीं पर डबल करंट मिरर लगाते हैं, तो बहुत सारा वेरिएशन है इसका। ये आपको समझाने के लिए सिंपल तरीका है। तो इस तरीके से अब हमको ट्रांजिस्टर के इस पॉइंट से आउटपुट मिल गई वी एस स्टेज से, जो कि हमारे एम्पलीफायर के अगले स्टेज में जाएगी। अगला स्टेज हम एक तरीके से कह सकते हैं प्री ड्राइवर स्टेज भी होता है और ड्राइवर स्टेज होता है, उसके बाद आउटपुट स्टेज होती है। तो कई लोग प्री ड्राइवर का यूज़ करते हैं, कई लोग डायरेक्ट ड्राइवर स्टेज में यूज़ करते हैं। तो मैं आपको प्री ड्राइवर और ड्राइवर स्टेज दोनों ही अगले वीडियो में बता दूंगा। और यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये कैपेसिटर पूरे एम्पलीफायर का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, जिसको हम मिलर कैपेसिटर बोलते हैं, क्योंकि एक मिलर नाम के साइंटिस्ट ने इसको इंट्रोड्यूस किया था। तो इसका काम क्या होता है और इसका फ़ायदा नुकसान क्या है मैं आपको बता देता हूँ। इस तरह के वी एस स्टेज के बारे में मैंने आपको जो बताया ये बहुत ही सिंपल है और इतना सिंपल एम्पलीफायर में यूज़ नहीं होता है। तो आप कभी मीटर फॉलोवर देख सकते हैं, यहाँ पर मीटर रेजिस्टेंस लग जाएगा, डी जनरेशन जैसे मैंने बताया था, और कलेक्टर रेजिस्टेंस और इमीटर रेजिस्टेंस के बीच में टेन इस टू वन का रेशियो होता है। ये टोटल थ्री के है तो ये थ्री हंड्रेड ओम यहाँ पर डी जनरेशन रेजिस्टेंस लग जाएगा। बिकॉज इस वी एस स्टेज का वोल्टेज गेन बहुत ज़्यादा होता है तो इसमें ऑसिलेशन आने के बहुत चांस होते हैं कि ऑसिलेशन आ जाए। इसी ऑसिलेशन को कंट्रोल करने के लिए, कंपनसेट करने के लिए बेस और कलेक्टर के बीच में एक कैपेसिटर लगाया जाता है जिसको हम मिलर कैपेसिटर बोलते हैं। मिलर कैपेसिटर की वैल्यू इस बात पे डिपेंड करती है कि आप जो एम्पलीफायर बना रहे हैं उसका आउटपुट हाई फ्रीक्वेंसी परफॉर्मेंस आपको कितना चाहिए। सपोज कीजिए कि सभी कंपोनेंट आपने हाई फ्रीक्वेंसी की यूज़ किए हैं और आप चाहते हैं कि आपका एम्पलीफायर जो है 500 किलो हर्ट्ज़ तक काम करे, तो 30 पीएफ का अगर आप कैपेसिटर यहाँ पर लगाते हैं तो आपका एम्पलीफायर 500 किलो हर्ट्ज़ तक की हाई फ्रीक्वेंसी दे सकता है। लेकिन आप जानते हैं कि 500 किलो हर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत नहीं होती है, तो हम लगभग 100 पीएफ का कैपेसिटर यहाँ पे यूज़ करते हैं तो हमारा 20 किलो हर्ट्ज़ से ऊपर यानी कि 25-30 किलो हर्ट्ज़ के आसपास हमारा एम्पलीफायर रिस्पॉन्स देने लगता है। और वहीं अगर आप कोई ऐसा पुअर Designing देखेंगे आप इसमें, तो आप देखेंगे कि इसकी वैल्यू 470 पीएफ के आसपास रहेगी। तो आप समझ जाइए कि ये एक बहुत हाई फाई amplifier नहीं है, ये बूफर या मिड रेंज के लिए बनाया गया है। और एम्पलीफायर में जब स्टेबिलिटी इशू भी आगे आता है कि नहीं, यानी कि हमारे एम्पलीफायर में नॉइज़ आ रही है, अनवांटेड ऑसिलेशन आता है, तब भी हमें इस कैपेसिटर को कम ज़्यादा करके ट्राई करना पड़ता है कि कितने कैपेसिटर पर हमारा एम्पलीफायर सपोर्ट कर रहा है, या हमें उसके अकॉर्डिंग हमें अपने डिज़ाइन में चेंज करने पड़ते हैं। तो ओवरऑल ये मिलर कैपेसिटर जो है हमारे एम्पलीफायर के हाई फ्रिक्वेंसी रिस्पांस और स्टेबिलिटी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है मुझे कि आपको वी ए एस स्टेज अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको प्री ड्राइवर और ड्राइवर स्टेज एक साथ बता दूंगा। और इसी के साथ मैं आपको बताता चलूं कि मेरे कुछ प्रोजेक्ट की पीसीबीज रेडी हो चुकी हैं, जिसमें एक L M three double eight six का एम्पलीफायर है, एक हंड्रेड वाट का एम्पलीफायर है और एक सेवन हंड्रेड वाट का एम्पलीफायर है। इसकी पीसीबीज मेरे पास आ चुकी हैं। इन ट्यूटोरियल्स के बीच में उनके बारे में भी वीडियोस आपको आते रहेंगे और बिकॉज अब मैं हॉलीडेज से वापस आ गया हूँ तो वीडियोस मेरे रेगुलरली आएंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आप इसी तरीके से मेरे चैनल को लाइक और सपोर्ट करते रहेंगे। इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए ओके एंड बाय।